नमस्ते दोस्तों। पानी हमारे जीवन का सबसे महत्वपूर्ण आधार। प्यास लगने पर पानी पीते ही बहुत चैन मिलता है, बहुत सुकून मिलता है, और अगर पानी ना मिले तो हालत ही खराब हो जाती है। साधारण शब्दों में कहें तो पानी शायद हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण वस्तु है जो इस पृथ्वी पर उपलब्ध है। आज अपनी चर्चा में हम पानी को लेकर ही बात करेंगे। हम बात करेंगे कि पानी महत्वपूर्ण है, कितना महत्वपूर्ण है, क्यों महत्वपूर्ण है, पानी को कैसे हम बचा सकते हैं और पानी से जुड़ी हुई तमाम बातों को इसमें लेकर आएंगे। हम सब जानते हैं कि पानी हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण है। पानी को पीते ही हमें <clears throat> चैन और सुकून तो मिलता ही है, लेकिन हमारा शरीर उस पानी से रिलैक्स होता है और हमारे शरीर की अनेक प्रक्रियाएं पानी के थ्रू, पानी की वजह से चलती हैं। <clears throat> पानी दोस्तों दो तरह का होता है। एक वो पानी जिसे हम पीते हैं, दूसरा वो पानी जिसे हम दूसरे काम करते हैं, चाहे वो कपड़े धोना हो या हमारे गाय भैंस को नहलाना हो या हमारे घर में सफाई करनी हो या हमारी गाड़ी को धोना हो। इस दो तरह के पानी हम इस्तेमाल करते हैं। <clears throat> जिस पानी को हम पीते हैं वो पानी उस दूसरे पानी से थोड़ा साफ होता है और साफ होना भी चाहिए, क्योंकि अगर साफ पानी हम नहीं पियेंगे तो हमें कुछ बीमारियां भी हो सकती हैं। हमारे देश में पूरे विश्व की 16% आबादी रहती है, यानी पूरी दुनिया में जितनी जनसंख्या है उसके 16% लोग भारत में रहते हैं। लेकिन पूरे विश्व में जो साफ पानी है, जो पीने लायक पानी है, उसका केवल 4% पानी ही हमारे देश में उपलब्ध है। कितनी अजीब सी ये एक सिचुएशन है, कितनी अजीब सी ये एक स्थिति है कि हमारे देश में केवल 4% ही पीने लायक पानी अब बचा है। अगर पानी खत्म हो गया तो हम पानी पी नहीं पाएंगे। सोचना पड़ेगा इसके बारे में, बहुत कुछ, बहुत जरूरी है।
दोस्तों, एक आंकड़ा ये बताता है कि हमारे देश के 700 जिलों में से 256 जिलों में अब पीने लायक पानी बचा ही नहीं है, खत्म हो गया। वहाँ जो कुएँ हैं सूख गए, तालाब सूख गए और नदियाँ भी लगभग सूख ही रही हैं, थोड़ा सा पानी बचा है। 700 में से 256 जिले ऐसे हैं दोस्तों जहाँ पानी अब पीने लायक पानी अब बचा ही नहीं है, खत्म होने वाला है। हम अगर गांवों की बात करें तो हमारे कुल जो गाँव हैं उन गांवों में से तीन चौथाई गांवों में पाइपलाइन नहीं है। पाइपलाइन यानी कि जो एक पाइप हमारे घर के पास तक या हमारे घर तक आता है जिसमें से हमें पानी मिलता है, वो पाइपलाइन हमारे तीन चौथाई गांवों में नहीं है। ऐसे में <clears throat> उस गाँव के लोगों को पीने का पानी इकट्ठा करने के लिए काफी दूर तक पैदल जाना होता है और अक्सर तालाब से, कुओं से या और कोई जो पानी का स्रोत है जैसे नदी है, झरना है, वहाँ से पानी भरकर लाना होता है। अब <clears throat> अधिकतर जगहों पर यह पाया गया कि पानी लाने का यानी पानी भरने का, पानी इकट्ठा करने का काम ज्यादातर जगहों पर महिलाएँ करती हैं। इन महिलाओं को बहुत दूर तक पैदल चलकर अपने हाथ में या सर पर मटका रखकर या कोई बर्तन रखकर जाना होता है। <clears throat> Rajasthan का आंकड़ा ये कहता है कि राजस्थान की महिलाओं को रोजाना ढाई किलोमीटर पैदल जाना होता है पानी भरने के लिए। सोचिए दोस्तों कि कितनी विकट ये समस्या है, बहुत बड़ी समस्या है। पीने का पानी भरने के लिए कई किलोमीटर रोज पैदल जाना और फिर वापस आना, उसी पानी से दिन भर काम चलाना कितना मुश्किल होता होगा। वो महिलाएँ जो रोजाना इतना पैदल जाती हैं, फिर पैदल आती हैं, पानी भर के लाती हैं और दिन भर में उनके अपने स्वयं के और भी काम होते हैं, कितना मुश्किल होता होगा ये हमें सोचना होगा। पानी के सभी स्रोत यानी जहाँ जहाँ से हमें पानी मिलता है, ख़ास तौर से पीने का पानी, साफ पानी, वो सभी स्रोत हमारे देश में लगभग लगभग सूख रहे हैं। हमारी नदियों में पानी बहुत कम हो गया है, बहुत सी नदियां तो सूख भी गई हैं। हम और आप अगर अपने आसपास भी देखेंगे, हमारे गांवों में, हमारे शहरों में जो तालाब हुआ करते थे, अब या तो तालाब हैं ही नहीं या उनमें बहुत कम पानी बचा है।
बारिश की मात्रा बहुत कम हो चुकी है। और ये सारी बातें एक बहुत भयंकर स्थिति की ओर हमें इशारा कर रही हैं कि अगर आज हमने पानी नहीं बचाया तो हम इतनी बड़ी मुश्किल में पड़ जाएंगे जिसकी हम कल्पना नहीं कर सकते, क्योंकि पानी के बिना तो कुछ भी नहीं है, पानी के बिना तो जीवन ही नहीं है। पानी होगा तो ही हम, तो ही पशु पक्षी हम सब जी पाएंगे, लेकिन अगर पानी नहीं होगा तो बहुत मुश्किल हो जाएगी। दोस्तों, आज से अभी से सोचना और काम करना शुरू कर दीजिए कि हमें कैसे पानी बचाना है। और ये हमारा सबसे प्राथमिक काम होना चाहिए, सबसे पहला, सबसे महत्वपूर्ण काम होना चाहिए कि हमें सबसे पहले पानी बचाना है। पानी बचाने को लेकर बहुत सारी बातें होती हैं, होती रहती हैं। हम ये देखें कि क्या हम उन बातों पर अमल करते हैं, क्या हम पानी को वाकई बचा रहे हैं या हम पानी को वेस्ट कर रहे हैं। <clears throat> जब भी हम नहाते हैं, टूथब्रश करते हैं या शेव करते हैं, दाढ़ी बनाते हैं, तो हम देखें कि कहीं पानी चल तो नहीं रहा, कहीं ऐसा तो नहीं है कि नल खुला हुआ है और मैं टूथब्रश करे जा रहा हूं। उस पानी को बंद करके हम टूथब्रश कर सकते हैं या अपने दूसरे काम कर सकते हैं। एक एक बूंद पानी की बचानी बहुत आवश्यक है। पेड़ पेड़ उगाने हैं बहुत सारे। पेड़ होंगे तो बारिश आएगी और बारिश आएगी तो हमारी नदी, हमारे तालाबों में, हमारे कुओं में पानी आएगा। पेड़ तो बहुत महत्वपूर्ण है। हम सभी दोस्तों को मिलकर ये सारे काम करने हैं। अपने आसपास, अपने परिवार से शुरू करें। देखें हमारे परिवार में पानी वेस्ट तो नहीं हो रहा, कहीं ऐसा तो नहीं है कि कोई नल खुला रह जाता है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि कहीं पानी जो है फैल रहा है और हम ध्यान ही नहीं दे रहे हैं। और अपने परिवार से, अपने आस पड़ोस से शुरू करते हैं पानी बचाने का की जागृति पर बात करना शुरू करते हैं। पेड़ उगाना, बहुत सारे पेड़ उगाना और पानी बचाने को लेकर बहुत सारी चर्चाएं जब हम अपने दोस्तों से करेंगे तो हमारे दोस्त भी बहुत सारी बातें बताएंगे, बहुत सारे विचार रखेंगे कि हम कैसे पानी बचा सकते हैं। पानी बचाना दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण है। जैसा हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं कि यदि पानी नहीं बचा तो पृथ्वी और हमारा जीवन सब समाप्त हो जाएगा। सबसे महत्वपूर्ण बात जो हमने की, पेड़ उगाएं, बहुत सारे पेड़ उगाएं और जो हमारे पास पानी उपलब्ध है उसको अधिक से अधिक बचा कर रखें, संभाल कर रखें। पानी है तो ही हमारी ज़िंदगी है। तो मैं मैं मुझे उम्मीद है कि इस चर्चा के बाद अब हम और आप आज से ही, अभी से ही पानी को बचाने को लेकर बात करना शुरू कर देंगे और वो सारे काम करेंगे जिससे कि हम पानी को बचा सकते हैं। इससे जुड़ी हुई और बहुत सारी बातें हैं और बहुत सारी चर्चाएं हैं और उन चर्चाओं को लेकर हम फिर से आएंगे आपके पास अगली बार। तब तक के लिए धन्यवाद।